अम्मा बाप क्या
आपको किस चीज से डर लगता है? <laughs> आप अपना बताएं, हमारा छोड़े, आप, आपको किस चीज से डर लगता है?
मुझे किस चीज से डर लगता है?
अपने फोबियाज बताएं ना जरा।
मुझे मुझे डर लगता है कि मेरे मियाँ दूसरी शादी ना कर ले। <laughs>
ये डर होना चाहिए, ये डर तो हर खातून में होना चाहिए और इसलिए आपको पैम्पर करना चाहिए अपने हस्बैंड को, आपका ख्याल रखना चाहिए, इतनी मोहब्बत देनी चाहिए कि वो उनका दूसरी तरफ माइंड ही ना जाए।
हाँ, ओहो ओहो, और भी डर लगता है।
वेलकम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आजकल सोशल मीडिया पर एक न्यूज़ बहुत ही ज़्यादा वायरल हो रही है। जी हाँ, आप लोग सही सोच रहे हैं, हैशटैग muneeb butt दूसरी शादी, यानी muneeb butt ने रिसेंटली nida yasir के शो पर की है एंट्री, वो भी amar khan के साथ अपने न्यू ड्रामा सीरियल के लिए। इनका न्यू ड्रामा सीरियल इतना नहीं चल रहा था, जिसकी वजह से दो दिन बाद वो अपने ड्रामे की प्रमोशन के लिए nida yasir के शो पर पहुंच गए। वहां पर nida yasir ने इनसे बहुत से सवालात किए। इसके साथ ही nida yasir ने muneeb butt से कुछ पर्सनल सवाल भी किए। जब nida yasir ने muneeb butt से पूछा कि आपको सबसे ज्यादा डर किस बात से लगता है, तो muneeb butt ने nida yasir से पूछा कि पहले आप बताएं कि आपको किस बात से ज्यादा डर लगता है। इस बात पर nida yasir ने कहा कि मुझे तो सबसे ज्यादा डर इस बात पे लगता है कि कहीं मेरा शोहर यासिर दूसरी शादी न कर ले। इस बात पर muneeb butt कहते, यह आपका डर बिल्कुल जायज है, हर औरत को ये डर होना चाहिए जिसकी वजह से वो अपने शोहर का सही ख्याल भी रख सके। इस बात पर सब लोग बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो गए। Aiman Khan के फैंस तो बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ गए, खास तौर पर तमाम औरतें बहुत ज्यादा गुस्से पे आई और सोशल मीडिया पर धूम मच गई। सबका कहना यह था कि muneeb butt ने ऐसी बात क्यों की। Aiman Khan समेत सारी दुनिया ही बहुत ज्यादा हैरान रह गई, क्योंकि muneeb butt अपनी फैमिली से बहुत ही ज्यादा प्यार करते हैं। वो सबसे फर्स्ट अपनी फैमिली को रखते हैं, उसके बाद बाकी किसी और चीज को। तो उन्होंने ऐसी दूसरी शादी के बारे में बात की तो की कैसे। Aiman Khan भी बहुत ज्यादा नाराज हो गई। इसके साथ ही पूरे पाकिस्तान की औरतें muneeb butt के खिलाफ खड़ी हो गई। इस बात पर muneeb butt भी चुप ना रह सके और उन्होंने इस बारे में सोशल मीडिया पर आकर एक मैसेज दिया, जिसमें muneeb butt का कहना ये था, ये सब कुछ मजाक था। आप लोगों ने शो में देखा होगा कि हम लोग ये बात करने के बाद बहुत ही ज्यादा हंसे। सेकंड मैरिज का मेरे कोई ख्याल नहीं है और ना ही मैं ऐसा चाहता हूँ कि मैं कभी जिंदगी में सेकंड मैरिज करूँ, लेकिन ये सारी बात सिर्फ मजाक में हुई और लोगों ने इस बात को क्या से क्या रंग दे दिया। muneeb butt का कहना ये था कि वो अपनी फैमिली से बहुत ही ज्यादा प्यार करते हैं। जब muneeb butt के खिलाफ पूरा पाकिस्तान खड़ा हो गया, पूरा पाकिस्तान की औरतें खड़ी हो गई, तो muneeb butt को आखिरकार सोशल मीडिया पर आकर अपनी एक्सप्लेनेशन देनी ही पड़ी और उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से सबको क्लियर किया, जिसकी वजह से सब लोगों का गुस्सा ठंडा हो गया। जी तो व्यूअर्स, आपको हमारी इस की वीडियो कैसी लगी comment बॉक्स में हमें बताना ना भूलिएगा।